नमस्ष्टार दोस्तों मैं अश्टुलाजर सचे दिन स्वागत और अभिनेंदम करता हूं अपने प्रिये दर्श्वों का कुछ जोतिश के छोटे-छोटे से सत्य छोटी-छोटी सी जानकारियां मैं आपके समक्ष लेकर आया हूँ आप लोग इन छोटी-छोटी जानकारियों से अपने बारे में अपनों के बारे में बहुत कुछ जान पाएंगे बार-बार आपको अपनी कुणली दिखाने के लिए किसी ऐस्टुलाजर के पास भागनी की जरूत नहीं पड़ेगी आप छोटी छोटी जानकारियों को देख कर समझ कर अपने वारे में अपनों के वारे में काफी कुछ जान पाएंगे तो आईए शुभारम करते हैं इसी एक टॉपिक का ये जानकारी चंद राश्य और नाम राश्य पर आधारित होगी और ये महिलाओं के लिए जानकारी है इसको पूरुष देखें महिला देखें या जो लोग जोतिष सीखना चाहते हैं वो लोग भी देख सकते हैं किसी जातक या जातिका की जर्म कुडली में मंगल शुक्र की युति किसी भी जातक या जातिका की जर्म कुंडली में मंगल और शुक्र की युति पंचम देखिए कुंडली का ये पंचम भाव है कुंडली आपके सामने आ गई सब्तम आप देखिए ये सब्तम भाव है और नवम भाव ये देखिए नवम भाव है अगर यहाँ पर हूँ मंगल और शुक्र की यूति तो विवह योग आयू निकल जाने के बाद विवह होता है पहली चीज आपको समझ में आ गई कि किसी भी जातक या जातिका के जनम कुडली में मंगल शुक्र की यूति पंचम, सब्तम या नमम भाव पर हो तो ऐसे जातक या जातिका का विवह बड़ी उम्र में होता है या विवह की आयू निकल जाने के बाद होता है अब इसी में एक चीज हम और जोड़ेंगे पंचम, सब्तम या नमम में मंगल और शुक्र की यूति हो और उसके उपर शनी की द्रश्टी हो तो ये बात सत्य हो जाती है 100% कि ऐसे जातक या जातिका का विवह बड़ी उम्र में होगा या विवह की उम्र निकल जाने के बाद होगा अब शनी को तीन द्रश्टियां प्राप्त हैं सात्वी, तीसरी और दस्वी तीसी द्रश्टी सबसे आदा खत्रगनाक होती है सात्वी द्रश्टी तो एक द्रश्टी ऐसी होती जो सभी ग्रहों को मिली होई होती है विशेश द्रश्टी जो है शनी की तीसरी और दस्वी होती है तो अगर आपकी या आपकी किसी जाणने वाले की जन्म कुंडली में पंचम, सप्तम या नवम में मंगर और शुक्र की युती है और शनी की द्रश्टी उसके उपर पढ़ रही है तो आपका या जिसकी भी कुंडली है उसका विवा विलंप से होगा आयू निकल जाने के बा बाद होगा ये बात आपको समझ में आ गई ये बात मैं आपको दो पार्टों में समझाई ताकि आप अच्छी तरीके से समझ सके एक बार मैंने मंगल और शुक्र की युती को बताया उसके बाद द्रश्टी को बताया लेकिन जब हम ऐसी कुंडली को देखेंगे तो हम दो पाय से हम सफलता पा सकते हैं यानि जल्दी शादी के योग बनाया जा सकते हैं या कम्योर योगों को और ताकत बर बनाया जा सकता है इसके साथ साथ अन्य और भी चीज़े हैं जो कुंडली में देखी जाएगी उसके आधार पर फाइनल डिसीजन होगा लेकिन अगर ये भी है तो भी आप समझ जाएए कि ऐसे लोगों का विवा उम्र निकल जाने के बाद यानि की बड़ी उम्र में होता है तो उमीद करता हूँ छोटी सी जानकारी आपकी समझ में आई होगी और आप इसको समझ कर समझ जाएंगे कि किसका विवा कब हो सकता है अगर व्यक्ति कि कुल्ली यानि जर्म कुल्ली इस परकार की है तो हरियो नमस्कार